मुख्य मंत्रियों ग्यादित नातने प्रदेश के युवक और महिला मंगल दलो को अपने अपने छेत्रों में साच्छर्ता, स्वच्छता और नशा मुक्ती के लिए अलग जगाने का आवाहन किया है कोविक काल में युवक और महिला मंगल दलो द्वारा आम जन को जागरूप करने के लिहास से किये गए प्रयासों की सराना करते हुए मुख्य मंत्री ने कहा कि युवक एवं महिला मंगल दलो के रूप में युवाओं की असीमुर जा सामर्थ और रशनात्मक्ता समाज की उन्नती में बड़ी सहायक है खेल कायक्रमों के साथ साथ इन दलो द्वारा किये जा रहे जन जागरुटा के प्रयासों को अब विस्तार देने की जरूरत है मुख्य मंत्रियो योगी आदित नात बुद्धवार को लोग भवन में आयोजित कायक्रम में 67,000 से अधिक युवक केवं महिला मंगल दलो को खेल सामागरी का वित्रड कर रहे थे सीम के हाथ होई 11 अलोग के सदस्यों को खेल सामागरी मिली जबकि शेस को जिलो में आयजित कायक्रम में स्थाने जन प्रतिनी धियों द्वारा यह सामागरी वित्रड किया गया गोरखपूर, अलीगर, फिरोजाबाद, बांदा और गोंडा के अलग-अलग गाउं में गठित युवक मंगल दल के सदस्यों से समभात करते हुए सियम योगी ने कहा कि उरजा सभी के पास है मुहत पूर दृष्टी कोड है यदि हमारा दृष्टी कोड सकारात्मक है तो हम घर, शहर, प्रदेस और देस के लिए उपयोगी सिद्ध होंगे और अगर हमारी भावना नकारात्मक है तो हम खुद के लिए ही बोज हो इसी में सब की उन्नती है मुख्य मंत्री ने कहा कि प्रदेश में दो लाग से अधिक राजस सुग्राम है युवा कल्यार विभाक सभी गाउं में युवक एवं महिला मंगल दलों के गठन की दिशा में काम करें प्रदेश की विभेने छेत्रों में गठिट 66000 से अधिक यु पर भी निशाना साधा उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो खुद को युवा कहलाना पसंद तो करते हैं लेकिन युवाओं के हित की उन्हें कोई चिंता नहीं रही या युवक मंगल दल दशुकों तक उपेक्षित रहे लेकिन आज की सरकार ने ना केवल इस महत संदार नतीजे मिल रहे हैं सीम ने कहा खेलों से हमारे भीतर एक टीम भावना का विकास होता है यह टीम भावना घर से लेकर नौकरी सही जीवन के हर शेतर में काम आती है मुख्य मंत्री ने सभी युवक एवा मंगल दलों को आश्वस्त किया कि उन्हें विकास के लिए हर जरूरी मोहल उपलब्द कराये जाएगा बड़ी प्रतियोगिताओं के लिए औसर भी उपलब्द कराये जाएंगे इससे पहले प्रदेश के युवा कल्यार खेलवा पंचाइती राजविभाग के राजि मंत्री स्वतंतर प्रभार उपेंत्रिवारी ने कहा कि वर्तमान स प्रशत के उपाध्याश डॉक्टर विबराट चंद कोसिक ने सीम योगी द्वारा युवाओं के हित में किये जा रहे कारियों को एतिहासिक बताया कायक्रम में अपर मुख्य सचे विवा कलने आंडिम्पल वर्मा ने विभागिये गतिविधियों का एक संचिप्त परच को पुना जीवित किया गया है जिसके परसुल हमने 2018-2019 में लगवज 25 वीस हजार नंगर गरों को यह जो सामगरी उत्रम की थी वो भी कि टर्दिम के मात्रम से क्राइधिया रहे जा था वर्मा ने विभागियों के सामगरी दे रहे हैं तो आएए आदास करते हैं दिवा जोश और दिवा जोश के साथ इस कार्दम को इस क्राइधियों के मंत्री की सद्रम अलोर तरोंगी की माधियों किम्रेधियी का स्वागत पढ़िए कि वा कल्याद रहा आयोजीत आज के सार्कम के मुशस्थित हमसत्य विभावत रेड़ाव अभुजा के स्रोथ जिनकी कड़ी मेहनत वा परिश्रम के बल कर आज उत्तर प्रदेश और उत्तरम प्रदेश बन चुका है आयोजे उत्तर प्रदेश के स्वा मुख मंत्री पुज्ययोगी आधिकना जिमाराज जीका प्रदेश के उपाधर्ट्स राजी वा कल्याड पर फिछर्चे चार्कर जुभाग की सौसिद जीका प्रदेश के सभी मांने मंत्री गड़का, मांने सांसर गड़का, सभी मांने विधायक गड़का, सभी जिला जिकारी गड़, यहोंप युवक मंगल और उत्ति मंगल दर्खे, मांने मुख मंत्री जी द्वारा युवाओं की असिमिक पूर्जा के महत्य को समझते हुए, मांने मुख मंत्री जी का, मैं अपनी तरफ से और अपनी गड़की तरफ से, आपका हार्दी पागत अनननन यहों बंदनन करना चाहता हुए, यहां से सुरू होना है ना, जी, जारा होना है, जारा होना तरहाए है, यहां रिखने है, संवाद वाल के ओका होगा, संवाद वाल के तरहा होगा, आपना उनकोलाव खजी तरहा है, और अल्ला हुआ हाँ गोरकपूर से गोरकपूर जनपर आपका नया पार से है तो आप लोग क्या क्या काम कर रहा है हाँ आपर योक मंगल तरके मार्फिन से खेल कमेदान है काओ में जी सर ओपन जिम बना की नी बना की नी बना बना हुआ अच्छा तो क्या आज आपको जो यह कित मिलना है स्पोर्स का कित मिलना है वहाँ पे मारे जो विधायगण प्लब्द कराएंगे तो इस कीप को लेकर के आप काओं में जाएंगे तो उन बच्चों को सब को खिलने का आउसर मिले का ना इसमें कितने बोग जुड़े हैं आपके आपके जो है नई आपार में आपके आपके जो है नई आपार में जादा है तो सब यह को जोड़ करके खेलने के ग्योस्ता करवाईए अच्छे कारेक्रमों के साथ उनको जोड़िये देखिए युवाओं को खेल के प्रती तोसाहिप करना और नसा से दूर करना नसा एक विप्रिती है और ये एक नकारात्मक सोच का पतीक है अब अगर इन ही युवाओं को आप खेल कूद के माद्यम से रसनात्मत ताची तरब से लेके चले जाएंगे खेल कूद का मत्तब यह है कि दिन वर खेलना कूदना नहीं है ले खेलने का समय एक समय होगा छुटी के दिन दोपर में हो सकता है साम के समय हो सकता है सामान में दिनों में कोई एक गंटा दो गंटे का खेल कूद का कारिक्रम होगा से समय गाउं के अंदर वह युवक मंगल दर बसनात्मक काड़करवों के साथ जुड़े जैसे साथताई सचता भ्यान में सरमदान करना जैसे गाउं के अंदर किसी कुरूती के खिलाप लोगों को जो है उसके बाड़े में जागरुता पैदा करना जैसे करोना के एक आल खंड में हम लोगों ने बियुस्ता बनाई थी कि बाहर से आने वाले लोगों को पहले कॉरंटीन सेंटर में रखेंगे फिर वहां से उनको तब बाद में जब 21 दिन का उनका कॉरंटीन का पिरिड़ पूरा हो जाएगा तब ही उनको गाओं में आने देंगे तो पसासन के साथ संबाद बनाना गाओं के अंदर सांती सुभिवस्ता बनी रहे किसी परकार की अभिवस्तार अराजकता का माहूल ना बने इसके लिए अस्थाने थाना पसासन के साथ एक पेहतर संबाद बनाना ये चीज़ें अगर आप लोग कर पाएंगे तो यॉक मंगलतल के प्रती लोगों के मन में एक विस्वाज जगरत होगा ठीक है चलिए निकल जी आपको बहुत बहुत बढ़ाई और आप लोग जो है सभी अपने जो इतनी भी आपके युवास साथी हैं मुझे लगता है कि नया कार में ऐसा तो नहीं कि लिपल बर्माजी गोरकपुर की डीम थी तो इन्हों ने आपको जबरतस्ती पहले से चांद पैचान रहा होगा इसा पैचान नहीं थी कि इन से तो डीम के रूप में काफी जिन गोरकपुर में रही है चले बहुत सुन्दा बढ़ाई बढ़ाई अगला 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 औरा भाध तारत हमार उस्ता यह और गुस्ता यह और आपने अपने आश्रवचान से अदल करें प्रदेश के मंगल दलों के प्रोचसाहन सुरूप आज खेल सामागरी युवा कल्यान विभाग के द्वारा बितन के आज के समारू में लखनों में मेरे साथ यहां पर पस्तित प्रदेश के खेल और युवा विभाग के मंत्री से उपेंदर तिवारी जी उत्पर प्रदेश विवा परिशत के उपाध्यक्स डॉक्टर बिभाड चन कौसिक जी विभाग के अपरमुख्य सच्यू स्रिमती डिम्पल वर्मा जी मुख्यमंत्री कारेले के अपरमुख्य सच्यू से संजे प्रसाद जी विभाग के सभी अधिकारी गण, विभिन जन्पदों में उपस्तित जलादिकारी गण और युवक मंगल और महला मंगल दलों से जुड़े वे सभी अध्यक्स अन्यपत अधिकारी और प्रतिभागी गण मैं सबसे पहले विभाग को प्रदेश के युवाओं को एक रशनात्मक द्रिष्टी देने के लिए हिर्दै से बधाई देते हुए उन सभी युवक मंगल दल और महला मंगल दलों को इस उसर पर वधाई देता हुँ अपनी सुपकामनाई देता हुँ जिनने आज एक खेल सामगरी उपलब्द हो रही है मुझे बताते हुए प्रसंता है कि प्रदेश के अंदर 67,000 से धिक युवक मंगल दल और महला दल है जिनने ये स्पोर्स गिट उपलब्द कराई जा रही है जिसने बॉली बॉल भी है फुटबॉल भी है और भी अन्य चीजें इसके साथ जुड़ती भी दिखाई दे रही है प्रदेश सरकार के इस फ़र्ष्ट मंसा है कि हमारा जो युवा है वह राश्ट सक्ति का पतीक है एक युवा कल का नहीं आज का नागरिक है आज उसका द्रिष्टिकोन अगर सकारात्मक है तो अपनी उर्जा और अपनी प्रतिभा के माध्यम से आज ही उज्वल भौश्य की नियू भी रख देगा जो किसी भी समाज अरंथता राश्ट के लिए बहुत ही उप्योगी साबित होगा और इस द्रिष्टि से युवा कल्यान विभाग एक वर्स में दो बड़े कारिकरम कर रहा है याद करिए बिगत वर्स इसी वर्स के प्रारम में जन्वरी में देश के छे हजार से थी कि युवाओं का एक बड़ा सम्मेलन लखनों में आईजित हुआ था अब तक का इस सबसे बड़ा युवा पुंब था और आज हर जन्पद में हमारे मंत्रियों जन्पर्तिनिधियों के करकमलों से युवा कमंगल दल और महिला दलों को वहाँ पर खेल की सामागरी उपलब्द कराने का एक जो ब्रहद अभिहान युवा कल्यान विभाग के द्वारा प्रारंब क्या गया है मैं इसके लिए सभी युवा कमंगल दल और महिला दलों का हिर्दय से विनंदन करते वे उन्हें बधाई देता हूँ अपनी शुपकामनाई देता हूँ लेकिन ओर्जा सब के पास है लेकिन ओर्जा की दृष्टी क्या है ये बैक्टी पे और समाज पे निर्फर करता है अगर हमारी दिशा रसनात्मक है सकारात्मक है तो हम स्वयम के लिए भी अपने परिवार के लिए भी अपने प्रदेश के लिए भी और अपने देश के लिए भी उप्योगी होंगे अगर हमारा रसनात्मक है तो हम स्वयम के लिए तो बोजा बनेंगे ही बनेंगे समाज के लिए भी और अंधता देश के लिए भी एक बोजह बन जाएंगे खेल सामागरी वितन के पीछे का उपदेश से भी यही है आप सब जानते हैं प्रदेश सरकार ने इसे पहले एक व्योस्था बनाई हर गराम पंचायत में हम लोग खेल का मैदान बनाएंगे ओपन जिम का मिरमार कराया ओपन जिम के पीछे का उतेश से भी यही था कि बच्चे जाएंगे भालतू समय में वाओ खेल के प्रती थोड़ी भी जागरू को उगता होगी किसी को भी इसके साथ जोडने का एक अभ्यास होगा देरे देरे करके प्रियास करके सब कुछ हो सकता है उसी रसनातमत्ता के साथ जोडने का एक करम जो प्रारंब किया गया आज उसी की एक नई स्रिंकला है कि युवाक कल्णान बिभाग स्पोर्स के ये सभी किट प्रदेश के योक मंगल दलों को प्लब्द करा रहा है एक बहुत बड़ा कारे है देखने के लिए एक बॉली बॉल एक फुटबॉल होगा लेकिन अपने युवाओं के बारे में एक सकारात्मक सोच और सकारात्मक सोच इस बात का कि नहीं इन युवाओं की उर्चा का अप्योग समाज के लिए और रास्ट के लिए महत्तुकून है इसलिए हमें इनके मात्यम से एक बड़ा कारे करना है और मुझे लगता है कि विभागे मंत्री ने रूची लिए लेकिन विभागे पर मुख्य सचिव ने पुलिस में भरती होने के लिए राह खोल लई है कि अच्छे युवाओं पुलिस की भरती में असामिल हो सके इसके लिए स्पॉर्स के मात्यम से एक नया रास्ता आपके लिए खोला जा रहा है तो एक अच्छा कारे है ये और मैं इसके लिए विभाग को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने जो बीस वर्सों से बंद पड़ी इसकीम थी युवाओं के बारे में जो लोग सोच नहीं रखते थे अपने साथ युवाओं जोड़ना पसंद करते थे लेकिन युवाओं के साथ कोई अच्छा कारे हो सके युवाओं अच्छी दिसा में आगे बढ़ सकें ये सोच ही नहीं थी और उसका तुस पेड़ाम क्या होता था कि एक बड़ी संख्या में युवाओं नसा की और जाता था मुझे असर होता है गाओं में युवाओं की बड़ी संख्या अगर ये हमारी ताकत नकारात्मक गिसा में जाएगी नसा की तरफ जाएगी आपसी जगडे फसाद में फंसेगी चोड़े लोड़े दिवादों को नाबस्षिक तूल देते भी दिखाई देगी ये गाओं का भी समाज का भी और अंतता राष्ट की भी अपूर्णी अच्छती है इसे सकारात्मक तुर्ष्टी देना आप देखते हों कि खेल में टीम वर्क होता है और एक स्वस्त प्रतिस्वरदारी होती है हमें चंता होगी तो हम खेल जीतेंगे नहीं होगी तो अगली वार के लिए प्रियास करेंगे याद रखना ये टीम वर्क ही समाज की सफलता का आधार बनता है जीवन के हरे एक छेतर में कोई छेतर ऐसा नहीं जहां पे अगर टीम वर्क नहीं एक परिवार में अगर छे सदस्य हैं और छे के स्वर अलग अलग हैं वो परिवार कभी एक साथ नहीं कठा होके चल सकता एक कहेगा कि मैं नौ बजे बोजन करूँगा तूसरा कहेगा कि नहीं मैं दो बजे करूँगा तेसरा कहेगा कि मैं तो रात्री को बारा बजे करूँगा और इसी को लेकर के विवार होता रहेगा तब तो चल गया परिवार परिवार के मुख्या ने वोजन एक बार बनाया सब को बिठाया परोसा सबने एक साथ पाया ये परिवार की विवस्ता चल गई एक ब्यक्ति की पसंद सब की पसंद नहीं हो सकती एक सामीकता का निर्णे एक साथ चलता है और परिवार की विवस्ता चलती है ऐसे ही समाज की विवस्ता भी होती है एक टीम वर्क जब भी किसी विवस्ता के साथ जुड़ती है तो अताकत कई गुना बढ़ जाती है और खेल हमें एक टीम के रूप में कारिक करने की पिलना भी देती है तो साथ साथ सफलता रसफलता से अगर हमें सफलता मिली तो उसमें हमारे अंदर अहंकार नहीं आना चाहिए लेकिन अगर असफलता भी मिली तो भी अपराद बोट नहीं होना चाहिए बलकि दोनों में सफलता मिली तो हम ग्राम पंचायद की प्रतिसपरदा से नय पंचायद में नय पंचायद से विकासखंड में विकासखंड से जिले में जिले से कमिस्नरी में कमिस्नरी से फिर स्टेट में फिर नेशनल के लिए और फिर आगे की प्रतियुक्ताओं के लिए अपने अपने को तैयार करते हैं ओलम्पिक में पदक जीतने वाला कोई भी युवा आचानक ओलम्पिक में नहीं जाता है छोटी सी सुरुवात करता है और छोटी सुरुवात बड़ी बनती है कॉमन वर्ट गेम्स में जाने वाला युवा सुरुवात छोटी से करता है और उसकी प्रतिवा निखरती जबालगे वड़ती है तो वही फिर दुनिया के सामने एक धूम मचातावा दिखाई देता है प्रधान मंतरी मोदी जी ने इसलिए खेलो इंडिया खेलो के माद्यम से इस युवात सक्ति को एक रसनात्मक दृष्टिकोन देने का कारे किया है ये रसनात्मक दृष्टिकोन देश के लिए उपयोगी है समाज के लिए उपयोगी है और ये देश और समाज के लिए जो उप्योगी होगा वा आपके लिए भी उप्योगी होगा ये कहे देना कि जो मेरे लिए उप्योगी होगा वही देश के लिए उप्योगी है ये अच्छी सोच नहीं जो देश के लिए उप्योगी होगा समाज के लिए उप्योगी होगा वो हमारे लिए भी उप्योगी होगा यह सोच हमें बहुत आगे बढ़ने के लिए एक सोनारा उसर देता है और इस सोच के साथ हमें आगे बढ़ना पड़ेगा मुझे प्रसंता है इतने युवाओं को अब सूचिए 67,000 से थी युवक मंगलदर और महला दल बना दिये एक बड़ी फौज हो गई ये तो यानि यूपी पुलिस को पूरी तरह ये तो विल्कुल उसके पैरलल एक नया वो खड़ा कर दिया युवक मंगलदर और महला दलों का एक बड़ा कारिक्रम है ये और मैं चाहूंगा कि प्रदेश के अंदर गराम पंचायते हैं तो 69,000 है लेकिन एक गराम पंचायत में कई कई राजस्व गाओं है कुल मिला के लगभग दो लाग की आसपास प्रदेश के अंदर राजस्व गाओं होंगे चोटे अंदर गाओं को मिला करके दो लाग की संख्या बनती है अगर हम इन दो लाग गाओं में प्रदेश के युवक मंगल दल और महला दलों का गठन करें इन्हें स्पोर्स के किट्टो प्लब्द कराएंगे ही क्योंकि मैंने तीन वर से पहले भी और दो वर से पहले भी इस बात को कहा था कि एक स्पेशल बजट बनाईए जो स्पोर्स किट इन तक प्लब्द कराने की विवस्ता हो सके लेकिन साथ साथ इन्हें विभिन कारिक्रमों के साथ भी हम जोड़ेंगे वेविन्न कारिक्रम जो हमारे होंगे रसनात्म कारिक्रम जैसे बहुत सारे योकमंगल दल ने करोना कालखंड में गाओं के अंदर आपदा की से निपटने के लिए प्रसासन के सयोग में वे खड़े रहे बहुत सारे योकमंगल दल अपने गाओं में सापता एक स्वच्चता का भिहान चलाते हैं बहुत सारे योगमंगल दल साकसरता में बड़ा योगदान दे सकते हैं बहुत सारे योगमंगल दल गाओं में सासन की विविन्य योजनाओं के बारे में जानकारी देने के लिए गाओं के अंदर बोस्ती और जागुर्ता का कारिक्रम करा सकते हैं। गाउं में होने वाले बिवादों के प्रटक्सिप करने में योगदान दे सकते हैं। अभी पंचाय चुना होने जा रहे हैं, पंचाय चुनाओ में कहीं बिवाद न खड़ा हो। इस दिश्टी से गाउं में बैट करके एक खेल भावना के साथ चुनाओ भी अगर किसी को लड़ना है, यह दुस्मनी थोड़े है, कोई प्रणान होगा तो जनम हर के लिए नहीं होना है, पंच साल के लिए अच्छा काम करेगा, जनता उसको आगे औसर देगी, नहीं देख क करेगा, जनता फिर से उसको वापस भेज़ देगी, लेकिन उसको दुस्मनी में नहीं बदनने देना, और अगर कहीं लगता है कि ये गाउं की विवस्ता से बाहर हो चुका है, कोई अनैतिक साथनों को अप्योग करना चाहता है, प्राज और गलत साथनों को अप्योग करक वसासन को सुचना दे करके उसमें प्रभावी कारवाई भी करवा देना, प्रियास होना चीए कि हमारे गाउं की इंट्री मुख्यमार्ग से जब आच ऐसे प्रारब होती है, कहीं गंदग ही नहों, गाउं में खाद का गड़ा बन जाए, गाउं का जितना भी सॉलिड वेस वेस्ट हो, वसी गड़े में लेके जाएंगे, एक साल, घेड़ साल, दो साल के बाद जबाद खाद बन जाए कि उस कंपोस्ट को आप खेतों में उप्योग करिए, गराम पंचाद उसको उप्योग करे, लिक्विड वेस्ट के लिए भी हमें देखना चाहिए कि ड्रेने सि बहुत जो बिमारिया केवल प्रदूसी जल की कारण होती है, इसलिए प्रदूसी जल से इस समस्या का समाधान करने के लिए भी हम लोगों को विसेश परियास करने चाहिए, इस पर हमें अभी से तैयारी करनी चाहिए, और ये काम योक मंगल दाल बहुत अच्छे डंग से क कर सकता है, और एक गराम पंचायत में कर सकता है, इसी परकार से गाओं में बेसिक सिक्सा परिशत के विद्याले हैं, या जूनियर हाई स्कूल होंगे, वहां की बिवस्ता ठीक हो, वहां की किसी परकार की कोई दिक्कत नो हो, गाओं के उसके साथ गराम पंचायत को साथ योक्मंगलदर और महला दलों को तमारा स्वरोजगार से जुड़ी भी साथन की स्कीम के साथ जोड़ने का काम भी हो सकता है इसमें सब को रूची लेनी पड़ेगी इन दलों के साथ साथ प्रसाथन भी अगर इसमें रूची ले लेगा एक बड़ा कारे हो जाएगा हम लोग युवक मंगल दल का गठन करके उन्हें स्पोर्स की टुपलब्द करवाएंगे और अगला जो कारिक्रम हो प्रयासो तब तक करोना पूरी तरह समाप्त हो जाए और फिर एक बड़ा युवक मंगल दल का एक संभिलन और महला दलों का एक संभिलन प्रदेश के अंदर ब्रहत पैमाने पर करने की एक विवस्ता हमें करने चाहिए जिसके मात्यम से उनके पास उनको एक जो कारियों नों ने दिये उसके अनुभाव का लाप प्रदेश सरकार ले सके ये जानकारी ले सके और जो सासन अपिक्सा करता अपने युवाओं से उन युवाओं की उस रसनात्मक उर्जा का उप्योग भी हम एक सकात्मक तृष्टी से आगे बढ़ा सके इस बिवस्ता के साथ मैं आज के सौसर पर जब इतने बड़े पैमाने पर यहाँ खेल सामागरी प्रदेश के युवाओं को प्लब्द हो रही है इसके लिए विभाग को हिड़े से धन्य बाद देता हूं लेकिन साथ साथ जिन यूवक मंगल दल और महला दलों को आज एक खेल सामागरी प्लब्द हो रही है तो बिना वहिर्दभाव के गाउं के अंदर एक उत्सापूर माहूल बनाने का अपना कारिकरम रसनात्मक तृष्टिकून को आगे बढ़ाएंगे और मैं जरूर चाहूंगा नसा के खिलाब अभियान जरूर चलाईए कोई भी नसीली चीजों का सेवन गाओं के अंदर कोई न करे इसके बारे में कुछेस अभियान आपका प्रारम होना चाहिए बनना चाहिए लोगों को बताया जाना चाहिए ये कारेकरम अगर आप किसी एक कारेकरम के साथ जोड़िए इसके खिलाब आप नसा के खिलाब अभ्यान चला सकते हैं ट्यूबर क्लोसिस दोजार पचीस तक प्रधानमंत्री जी ने लक्से निर्धारित किया ट्यूबर क्लोसिस के खिलाब कि हम ट्यूबर क्लोसिस को पुरी तरह समप्त करेंगे हर एक जन्पद में टीवी उनमूलन का एक विसेश अभ्यान चलता है इसमें टीवी से पीडित लोगों के लिए सरकार की कुछ इस्कीम है इस इस्कीम को उन लोगों तक पहुचाना और हर योकमंगल दल ये तै कर लेंगे अगर कोई भी गाओं में टीवी पीडित है उस तक हम लोग सासन की न्योशनों को पहुचाने का कारे करेंगे लक्सिन इधारित कर लें मुझे लगता बहुत बड़ा काम हो सकता है और आपकी ओर्जा समाज के लिए राष्ट के लिए प्योगी हो पाएगी मैं एक बार फिर से योकमंगल दल से जुड़ेवे महला दलों से जुड़ेवे जितने भी यहां पर ग्यारा जनपदों से जुड़ेवे प्रतिभागी गण यहां मेरे पास आये थे इसमें जो है माराज गंजनपच, चित्रकूट, वारानसी, बिशनौर, हरदोई, इतावा यहां से लोग आये थे मैंने पास जनपदों से स्वेम भी बातचीत की मुझे बहुत अच्छा लगा इन पांच जनपदों में अच्छा कारे हो रहा जिसमें गोरकपूर, अलीगर्ड, फिरोजावाद, मांदा, गुंडा अच्छा कारी योकमंगल दलों के द्वारा और महला दलों के द्वारा हो रहा है और मैं विश्वास करता हूँ कि आने वाले समय में योकमंगल दल और भी अच्छे डंग से इस कारीकरम को आगे बढ़ाएगा मैं एक बार फिर से विभाग को इस रस्नात्मक कारीकरम के लिए धिर्दै से बधाई देते वे जिस्ते वे योकमंगल दल आज प्रदेश सरकार की इस रस्नात्मक अभ्यान के साथ जुड़ रहे हैं वे सभी अपनी पूरी उर्चा एक सकारात्मक त्रिष्टिकोन के साथ एक प्रदेश के अंदर एक अच्छा माहूल पैदा करने में करेंगे इस विश्वास के साथ आप सब को मैं हिर्दै से बधाई देता हूँ अपनी सुपकामनाई देता हूँ धन्यबाद जोहिए